नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे श्री गोविंद बल्लभ पंत जी के बारे में, जो कि एक भारतीय राजनेता एवं स्वतंत्रता सेनानी एवं उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री एवं भारत के गृह मंत्री भी रहे। चलिए ऐसे महानायक भारत रत्न से सम्मानित पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के बारे में करते हैं कुछ बातें। दोस्तों, पंडित गोविंद बल्लभ पंत या फिर जी बी पंत जी प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी, वरिष्ठ भारतीय राजनेता और उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। इनका मुख्यमंत्री कार्यकाल 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 27 मई उन्नीस सौ चौवन तक रहा। बाद में ये भारत के गृहमंत्री भी बने। इनका गृहमंत्री का कार्यकाल 1955 से 1961 तक रहा। भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिलाने और जमींदारी प्रथा को खत्म कराने में उनका महत्वपूर्ण योगदान था। भारत रत्न का सम्मान उनके ही गृहमंत्रित्व काल में आरंभ किया गया था। बाद में यही सम्मान उन्हें उन्नीस सौ सैंतालीस में उनके स्वतंत्रता संग्राम में योगदान देने, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री तथा भारत के गृहमंत्री के रूप में उत्कृष्ट कार्य करने के उपलक्ष्य में राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा प्रदान किया गया। गोविंद बल्लभ पंत का जन्म 10 सितंबर अठारह सौ सतासी को अल्मोड़ा जिले के शामली पर्वतीय क्षेत्र स्थित गांव खूंट में महाराष्ट्रीय मूल के एक करहाड़े ब्राह्मण कुटुंब में हुआ। इनकी मां का नाम गोविंदी बाई और पिता का नाम मनोरथ पंत था। बचपन में ही पिता की मृत्यु हो जाने के कारण उनकी परवरिश उनके दादा बद्रीदत्त जोशी ने की। 1905 में उन्होंने अल्मोड़ा छोड़ दिया और इलाहाबाद चले गए। म्योर सेंट्रल कॉलेज में वे गणित, साहित्य और राजनीति विषयों के अच्छे विद्यार्थियों में सबसे तेज थे। अध्ययन के साथ साथ वे कांग्रेस के स्वयंसेवक का कार्य भी करते थे। 1907 में बी ए और 1909 में कानून की डिग्री सर्वोच्च अंकों के साथ हासिल की। इसके उपलक्ष्य में उन्हें कॉलेज की ओर से लैम्सडेन अवार्ड दिया गया। 1910 में उन्होंने अल्मोड़ा आकर वकालत शुरू कर दी। वकालत के सिलसिले में वे पहले रानीखेत गए, फिर काशीपुर में जाकर प्रेम सभा नाम से एक संस्था का गठन किया, जिसका उद्देश्य शिक्षा और साहित्य के प्रति जनता में जागरूकता उत्पन्न करना था। इस संस्था का कार्य इतना व्यापक था कि ब्रिटिश स्कूलों ने काशीपुर से अपना बोरिया बिस्तर बांधने में ही खैरियत समझी। 1909 में पंत जी के पहले पुत्र की बीमारी से मृत्यु हो गई और कुछ समय बाद पत्नी गंगादेवी की भी मृत्यु हो गई। उस समय उनकी आयु 23 वर्ष की थी। वह गंभीर व उदासीन रहने लगे तथा समस्त समय कानून व राजनीति को देने लगे। परिवार के दबाव पर 1912 में पंत जी का दूसरा विवाह अल्मोड़ा में हुआ। पंत जी काशीपुर में सबसे पहले नचकरी में नमक वालों की कोठी में एक साल तक रहे। सन 1912 व 13 में पंत जी काशीपुर आए। उस समय उनके पिताजी रेवेन्यू कलेक्टर थे। श्री कुंजबिहारी लाल, जो काशीपुर के वयोवृद्ध प्रतिष्ठित नागरिक थे, का मुकदमा पंत जी द्वारा लिए गए सबसे पहले मुकदमों में से एक था। इसकी फीस उन्हें पाँच रू शून्य मिली थी। 1916 में पंत जी राजकुमार चौबे की बैठक में चले गए। चौबे जी पंत जी के अनन्य मित्र थे। उनके द्वारा दबाव डालने पर पुनः विवाह के लिए राजी होना पड़ा तथा काशीपुर के ही श्री तारादत्त पांडे जी की पुत्री कला देवी से विवाह हुआ। उस समय पंत जी की आयु तीस वर्ष की थी। मित्रों, गोविंद बल्लभ पंत जी का मुकदमा लड़ने का ढंग निराला था। जो मुवक्किल अपने मुकदमों के बारे में सही जानकारी नहीं देते थे, पंत जी उनका मुकदमा नहीं लेते थे। काशीपुर में एक बार गोविंद बल्लभ पंत जी धोती, कुर्ता तथा गांधी टोपी पहनकर कोर्ट चले गए। वहां अंग्रेज मजिस्ट्रेट ने आपत्ति की।
दिसंबर 1921 में वे गांधी जी के आह्वान पर असहयोग आंदोलन के रास्ते खुली राजनीति में उतर आए। 9 अगस्त 1925 को काकोरी कांड करके उत्तर प्रदेश के कुछ नवयुवकों ने सरकारी खजाना लूट लिया तो उनके मुकदमे की पैरवी के लिए अन्य वकीलों के साथ पंत जी ने जी जान से सहयोग किया। उस समय वे नैनीताल से स्वराज पार्टी के टिकट पर लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य भी थे। 1927 में रामप्रसाद बिस्मिल व उनके तीन अन्य साथियों को फांसी के फंदे से बचाने के लिए उन्होंने पंडित मदन मोहन मालवीय के साथ वायसराय को पत्र भी लिखा, किंतु गांधी जी का समर्थन न मिल पाने से वे उस मिशन में कामयाब न हो सके। दोस्तों 1928 के साइमन कमीशन के बहिष्कार और 1930 के नमक सत्याग्रह में भी उन्होंने भाग लिया और मई 1930 में देहरादून जेल की हवा भी खाए। 17 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर 2 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस तक वे ब्रिटिश भारत में संयुक्त प्रांत अथवा यूपी के पहले मुख्यमंत्री बने। इसके बाद दोबारा उन्हें यही दायित्व फिर सौंपा गया और वे 1 अप्रैल 1946 से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। जब भारतवर्ष का अपना संविधान बन गया और संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रखा गया तो फिर से तीसरी बार उन्हें ही इस पद के लिए सर्वसम्मति से उपयुक्त पाया गया। इस प्रकार स्वतंत्र भारत के नवनामित राज्य के भी वे 26 जनवरी 1950 से लेकर 27 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक मुख्यमंत्री रहे। सरदार पटेल की मृत्यु के बाद उन्हें गृह मंत्रालय, भारत सरकार के प्रमुख का दायित्व दिया गया। भारत के रूप में पंत जी का कार्यकाल 1955 से लेकर 1961 तक रहा। 7 मई 1961 को हृदयाघात से जूझते हुए पंत जी की मृत्यु हो गई। उस समय वे भारत सरकार में केंद्रीय गृह मंत्री थे। उनके निधन के पश्चात लाल बहादुर शास्त्री उनके उत्तराधिकारी बने।